गुड इवनिंग फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपका अपने यूट्यूब चैनल knowledge seeker पर। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के the Hindu editorial vocabulary की। vocabulary से आज का पहला वर्ड है फीबल। फीबल यहाँ पे एडजेक्टिव की तरह यूज हुआ है वर्ड। फीबल का मतलब होता है ऐसी कोई चीज़ जो कि शक्ति से हीन हो, शक्ति रहित हो, दुर्बल होना, बेहद ज़्यादा कमज़ोर होना, उसे बोला जाता है फीबल। सिनोनिम्स देख लीजिए, weak, frail, faint, debilitated. Antonyms है स्ट्रॉन्ग, पावरफुल, हेल्दी और एबल। एग्जाम्पल देख लीजिए, he told them he was so old and feeble and was not able to walk so far. एक व्यक्ति किन्हीं के लिए इस तरह से बात कह रहा है कि वह बहुत बूढ़ा है और कमज़ोर है, इसलिए वो और ज़्यादा नहीं चल सकता। अगला हमारा शब्द है स्क्रॉल्ड। स्क्रॉल्ड यहाँ पे वर्ड वर्ब की तरह यूज हुआ है। स्क्रॉल्ड का मतलब होता है एकदम से लापरवाही, फटाफट से हम लिखते हैं, जैसे डॉक्टर तो नहीं बोलना चाहिए वैसे, बट जल्दी जल्दी से जो लिखावट लिखी जाती है और जो समझी ना जाए, मतलब घसीटा मारना इनफॉर्मल लैंग्वेज में हम बोल सकते हैं, उसे बोला जाता है english में स्क्रॉल्ड। स्क्रॉल्ड के सिनोनिम्स आप देख सकते हैं एलिजिबल, अनरीडेबल, इनडिसाइफरेबल, इनडिसाइफरेबल है। अगला है आपका स्क्रैच्ड। एंटोनिम्स है लेजिबल, नीट, डिस्टिंक्ट, फेयर और रीडेबल। एग्जाम्पल देख लीजिए, he scrawled his name across the across the top of the paper. ये बात कही गई कि paper के टॉप पे शुरुआत में ही उसने अपना नाम लिखा जो कि बिल्कुल से अपठनीय था, जिसे पहचाना नहीं जा रहा था, अपना नाम उसने इस लिखावट में लिखा। अगला हमारा शब्द है वेजल। यहाँ पे नाम की तरह वर्ड यूज हुआ है। वेजल का मतलब होता है किसी भी काम को करते समय बहुत ज़्यादा सावधानी बरतना, चौकसी बरतना, या फिर रात्रि जागरण करना, उसे भी बोला जाता है विजिल, या सुपरविजन करना किसी चीज़ का बड़े सावधानी से। सिनोनिम्स आप देखते हैं वॉच, गार्ड, सर्वेलांस, लुकआउट, वेक और विजिलेंस। एंटोनिम्स है स्लीप, इनअटेंटिवनेस, डिसरिगार्ड और नेग्लेक्ट। एग्जाम्पल देख सकते हैं आप, all night she kept vigil over the sick child. तो किसी माँ की बात हो रही है कि अब उसने, माँ ने अपना जो चाइल्ड था वो बीमार था, तो उसने पूरी रात उसकी देखभाल की, निगरानी की उस बच्चे की। अगला हमारा शब्द है अवर्टेड। यहाँ पे एडजेक्टिव की तरह वर्ड यूज हुआ है। अवर्टेड का मतलब होता है कोई बात घटने वाली है या कोई अप्रिय घटना घटने वाली है तो उसको ना घटने देना, मतलब उसको टालना, प्रिवेंट करना, रोकना, उसे बोला जाता है अवर्टेड। अवर्टेड के सिनोनिम्स है अवर्शन, अवॉइड, प्रिवेंट और शनिंग। एंटोनिम्स है परमिटिंग, अट्रैक्ट, एनेक्ट, एनेक्ट और एनकरेजिंग, एनचेंट और एनकरेजिंग। एग्जाम्पल आप देख सकते हैं, the accident could have been averted. तो किसी तरह की दुर्घटना की बात की गई है, जो ये दुर्घटना हुई है उसे रोका जा सकता था, उसे टाला जा सकता था।
अगला हमारा शब्द है रिटोरिक। यहाँ पे वर्ड नाउन की तरह यूज हुआ है। रिटोरिक का मतलब होता है कोई व्यक्ति अपने बोलने के द्वारा या फिर लिखने के द्वारा लोगों को जो प्रभावित करे, बोलने अथवा लिखने की कला, वाक पटुता जिसे हम बोलते हैं या वाक चातुर्य, उसे बोला जाता है रिटोरिक। रिटोरिक के सिनोनिम्स है ऑरेटरी, एलोक्वेंस, बम्बास्ट, ओरेटनेस। एंटोनिम्स है क्वाइट, कंसाइजनेस, डायलेक्ट और जार्गन। एग्जाम्पल देख लीजिए, people are now fed up with empty rhetorics of politicians. तो ये बात कही गई है कि आम जनता, जो आम लोग हैं, वो पॉलिटिशियंस के जो वादे होते हैं, बड़े-बड़े जो वादे करते हैं पॉलिटिशियंस, उनसे वो तंग आ चुकी है पूरी तरह से। अगला हमारा शब्द है फेस्टर। फेस्टर यहाँ पे वर्ब की तरह यूज हुआ है वर्ड। फेस्टर का मतलब होता है किसी भी कोई भी प्रॉब्लम है, समस्या है, कोई अप्रिय स्थिति है तो उसका और ज़्यादा बढ़ जाना, बहुत ज़्यादा ट्रबल में फंसना, उसे बोला जाता है फेस्टर। फेस्टर के सिनोनिम से डीके, डिकम्पोज, रेंकल, स्पॉइल और प्यूट्रीफाई। एंटोनिम से हील, ईज, लेसन, डल और रिकवर। एग्जाम्पल देख सकते हैं आप, resentments are starting to fester. तो रिजेंटमेंट का मतलब होता है नाराजगी। तो इस तरह के जो मन मुटाव थे, नाराजगी थी, उसमें बढ़ोतरी हो रही थी, लगातार वो बढ़ ही रही थी। अगला हमारा शब्द है रेफरेंडम। यहाँ पे नाउन की तरह वर्ड यूज हुआ है। रेफरेंडम का मतलब होता है जब लोग अपने वोटिंग का प्रयोग करते हैं, जनमत संग्रह जिसे बोला जाता है, पोलिंग पावर लोगों की, किसी भी मुद्दे पर वो पोल कर रहे हैं, अपना मत दे रहे हैं, उसे बोला जाता है रेफरेंडम, जनमत संग्रह। सिनोनिम से इसके vote, poll, election, mandate, balloting. Antonym से टेबल, अब्सटेन, एंटीपैथी और कंस्ट्रेंट। एग्जाम्पल आप देख सकते हैं, टू होल्ड अ रेफरेंडम। तो इस तरह से जनमत संग्रह करवाना, इसका एग्जाम्पल मैंने दिया है, जनमत संग्रह करवाना। अगला हमारा शब्द है एग्जैसरबेटेड। यहाँ पे वर्ब की तरह वर्ड यूज हुआ है। एग्जैसरबेटेड का मतलब होता है किसी भी तरह की कोई स्थिति है, कोई समस्या है तो उसे और ज़्यादा बिगाड़ देना, मतलब प्रॉब्लम का और ज़्यादा बढ़ जाना, that is called exacerbated. Synonym से वर्सन, एग्रावेट, इंटेंसिफाई, एक्सस्परेट। एंटोनिम से इंप्रूव, बेटर, हेल्प और एलिविएट। एग्जाम्पल आप देख सकते हैं, long standing poverty has been exacerbated by racial divisions. ये बात कही गई तो एक तो पहले से ही बहुत ज़्यादा गरीबी थी और वो मतलब स्थिति और ज़्यादा बिगड़ गई, जो जितने भी रेशियल्स ये धर्म के नाम पे जो भी डिविजन्स थे इसके द्वारा और भी स्थिति जो है बद से बदतर हो रही थी। अगला हमारा शब्द है डायस्पोरा। डायस्पोरा यहाँ पे नाउन की तरह यूज हुआ है वर्ड। डायस्पोरा का मतलब यहाँ तो मैंने लिखा है कि दूसरे देश छोड़कर चले जाना या बसना, पलायन करना। आप इस तरह से समझ लीजिए इस वर्ड को, डायस्पोरा वर्ड को, जैसे यहाँ के जो इंडियंस है वो अमेरिका में बसे हैं तो उनकी जो यूनिटी है उस यूनिटी को बोला जाएगा, उनकी यूनिटी है और उनका कोई अपना विचार है उस कम्युनिटी का, तो उस कम्युनिटी को बोला जाता है डायस्पोरा। सिनोनिम्स आप देखते हैं माइग्रेशन, डिस्पर्सल, डेजोल्यूशन, डेस्परेशन और एक्सोडस। एंटोनिम्स है कंसंट्रेशन, कंसिडरेशन, अराइवल, क्राउड और गैदरिंग। एग्जाम्पल आप देखते हैं, the history of peoples from the African diaspora. तो अफ्रीकन डायस्पोरा के जो लोग हैं, पीपल, उनका जो ग्रुप है, उनकी हिस्ट्री की बात, उनके इतिहास की बात कही गई है। अगला हमारा शब्द एजिटेशन, यहाँ पे नाउन की तरह वर्ड यूज हुआ है। एजिटेशन का मतलब होता है धरना देना, धरना आंदोलन करना, धरना प्रदर्शन करना, उसे बोला जाता है एजिटेशन। बहुत सारे लोगों के तो इकट्ठ, लोगों के द्वारा इकट्ठा होकर धरना देना, किसी तरह का आंदोलन करना, that is called agitation. Synonyms है टर्मोइल, कमोशन, डिस्क्वाइट, एक्साइटमेंट। एंटोनिम्स है पीस, काम, कंफर्ट और कंपोजर। एग्जाम्पल आप देख सकते हैं, small shopkeepers carried out a long agitation against big department stores. तो ये बात कही गई, जो छोटे-छोटे दुकानदार होते हैं उन्होंने बड़े-बड़े जो डिपार्टमेंटल स्टोर्स होते हैं उनके खिलाफ मोर्चा खोल दिया, आंदोलन किया, किसी तरह का धरना प्रदर्शन किया। अगला हमारा शब्द है कोहीजन। कोहीजन यहाँ पे नाउन की तरह यूज हुआ है वर्ड। कोहीजन का मतलब होता है एकजुटता दिखाना, सुसंगठन की बात करना, एकता की बात करना, उसे बोला जाता है कोहीजन। सिनोनिम्स आप देखते हैं coherence, unity, solidarity, togetherness, adherence और इंटेग्रिटी। एंटोनिम्स है इनकोहेरेंस, डिस्कॉर्ड, डिसहार्मनी और डिसेंट। एग्जाम्पल आप देख सकते हैं, more cohesion between policy making and enforcement organisations. तो ये बात कही गई है जिनका काम पॉलिसी फ्रेम करना होता है, योजनाएँ बनाना होता है, और जिन, अ, संगठनों का उन योजनाओं को एनफोर्समेंट मतलब उनको लागू करवाना होता है, उनके बीच में एकजुटता या एकजुटता या सुसंगठन की बात कही गई है। अगला हमारा शब्द है रिलेंटलेस। यहाँ से दूसरा एडिटोरियल भी शुरू हो रहा है। हेडिंग आप देख सकते हैं। रिलेंटलेस का मतलब होता है ऐसा कोई काम जो कि लगातार चलता रहे, बिना रुके चलता रहे, ऐसी कोई क्रियाविधि, ऐसी कोई चीज़। और यहाँ मोस्ट प्रोबेबली वो बात हो रही है वॉर के बारे में। देखिए अनप्लेजेंट कोई सिचुएशन है और लगातार वो चली रही है। रशिया और यूक्रेन के वॉर के बारे में क्राइसिस, इसकी बात हो रही है। दैट इज कॉल्ड रिलेंटलेस, लगातार चले, बिना रुके चलने वाला। सिनोनिम्स आप देख सकते हैं inexorable, unrelenting, inflexible, persistent. Antonyms है एंडिंग, इंटरमिटेंट, बेनेवोलेंट और स्पोरेडिक। एग्जाम्पल देख सकते हैं आप, the relentless fight against crime. तो क्राइम के खिलाफ, जुर्म के खिलाफ लगातार लड़ाई की बात कही, कही जा रही है, कही गई है एग्जाम्पल में। अगला हमारा शब्द है इन्वेजन। यहाँ पे नाउन की तरह वर्ड यूज हुआ है। इन्वेजन का मतलब होता है किसी पे किसी तरह का हमला करना, धावा बोलना, आक्रमण करना, उसे बोला जाता है इन्वेजन। इन्वेजन के सिनोनिम से raid, assault, onslaught, attack. Antonym से रिट्रीट, डिफेंड, एक्सोडस और सरेंडर। एग्जाम्पल देख सकते हैं आप कि अहमद, अहमद शाह अब्दाली ने पंजाब पे कम से कम आठ बार जो है वो आक्रमण किया, हमला किया।
अगला हमारा शब्द है यूनैनिमसली। यूनैनिमसली वर्ड यहाँ पे एडवर्ब की तरह यूज हुआ है। यूनैनिमसली का मतलब होता है किसी भी चीज़ का समर्थन करना बिना किसी कन्फ्लिक्ट के, बिना किसी मतलब सबका किसी भी मुद्दे पर सबकी सहमति होना, एकमत होकर सहमति जताना, सर्वसम्मति से कोई बात स्वीकार करना, उसे बोला जाता है यूनैनिमसली। यूनैनिमसली के सिनोनिम्स है यूनाइटेड, सॉलिड, एग्रीड और अकॉर्डेंट। एंटोनिम्स है कन्फ्लिक्टिंग, अपोजिंग, डाइवर्सिफाइड और कंट्रोवर्शियल। एग्जाम्पल आप देख सकते हैं, the senate unanimously approved the bill. तो सीनेट ने बिना किसी मतलब असहमति के, मतलब सीनेट ने एक मत होकर सर्वसम्मति से किसी बिल को पूरी तरह से अप्रूव कर दिया, एकदम पूरी तरह से उसको बिल को अप्रूव कर दिया सर्वसम्मति के द्वारा। अगला हमारा शब्द है ट्रायम्फ। यहाँ पे नाउन की तरह वर्ड यूज हुआ है। ट्रायम्फ का मतलब होता है किसी तरह की जीत मिलना, सफलता मिलना या विजय हासिल करना, उसे बोला जाता है ट्रायम्फ। सिनोनिम्स आप देख सकते हैं सक्सेस, विक्ट्री, सक्सीड और विन। एंटोनिम्स है डिफीट, डिसअपॉइंटमेंट, फेल और लॉस। एग्जाम्पल आप देख सकते हैं, the team return home and triumph. तो किसी टीम की बात हो रही कि जो टीम थी वो विजयी होकर वापस अपने होम टाउन या घर लौटी। अगला हमारा शब्द है रेसिस्टेंस। रेसिस्टेंस यहाँ पे नाउन की तरह यूज हुआ है वर्ड। रेसिस्टेंस का मतलब होता है किसी भी काम में किसी तरह की कोई बाधा आना, कोई अड़चन आना, कोई रुकावट आना, कोई प्रतिरोध होना किसी काम में, उसे बोला जाता है रेसिस्टेंस। रेसिस्टेंस के सिनोनिम्स है ऑपोजिशन, इम्यूनिटी, इम्पेडेंस, अंडरग्राउंड। एंटोनिम्स है इसके एक्सेप्टेंस, पेशेंस, सबमिशन, एग्रीमेंट और इलेक्ट्रिटी। एग्जाम्पल आप देख सकते हैं, the government troops overcame the resistance of the rebel army. तो ये बात कही गई है कि जो सेना थी, गवर्नमेंट के जो ट्रूप थे, उन्होंने बिल्कुल जो रेबेलियन थे, जो उपद्रवी थे, विद्रोही थे, उनकी आर्मी में पूरा सा उनको क्या किया, बाधा रुकावट, बाधा पैदा की उनके लिए, उन्होंने अवरोध पैदा किया, मतलब उनको काबू में किया, जो दंगा करने वाले थे, जो दंगा फसाद करने वाले थे, उनको काबू में किया, अपने कंट्रोल में किया। अगला हमारा शब्द है गैल्वेनाइज। यहाँ पे नाम की वर्ब की तरह वर्ड यूज हुआ है। गैल्वेनाइज का मतलब होता है किसी को किसी काम के लिए प्रेरित करना, उत्साहित करना, प्रोत्साहित करना, उत्तेजित करना, उसे बोला गया है गैल्वेनाइज। गैल्वेनाइज के सिनोनिम्स है स्टिमुलेट, राउज, एक्साइट, इंस्पायर और एनिमेट। एंटोनिम्स है डिस्करेज, डेटर, डिसवेड और डिप्रेस। एग्जाम्पल आप देख सकते हैं, these efforts have had mixed success but they have served to galvanise public opinion. बात की गई किसी किन्हीं तरह की कोशिशों की बात की जा रही कि जो कोशिशें की जा रही है ये इनकी मतलब मिली-जुली सफलता मिलेगी, परंतु ये जो, जो भी प्रयास है, जो भी कोशिशें की जा रही है, ये पब्लिक जो ओपिनियंस है, लोग आम जनता के जो विचार है, उनको काफ़ी ज़्यादा ये प्रेरित करेंगी, काफ़ी ज़्यादा उन्हें प्रभावित करेंगी, जो इस तरह के ये प्रयास किए जा रहे हैं किसी काम को करने के लिए।
अगला हमारा शब्द है स्टेलमेट। यहाँ पे नाम की तरह वर्ड यूज हुआ है। स्टेलमेट का मतलब होता है किसी भी काम में किसी तरह का कोई गतिरोध होना, अवरोध आना, रुकावट आना, अड़चन आना, गतिरोध की स्थिति या अवरोध की स्थिति, उसे बोला जा, जाता है स्टेलमेट। स्टेलमेट के सिनोनिम्स है डेडलॉक, इम्पैस, स्टैंड स्टिल और स्टैंड ऑफ। एंटोनिम्स है प्रोग्रेस, एडवांस, हेडवे और एडवांसमेंट। एग्जाम्पल आप देख सकते हैं, this stalemate must be resolved promptly. तो किसी तरह के किसी काम में कोई ठहराव की बात की गई है, अवरोध की बात की गई है कि इस अवरोध को जल्दी ही रिजॉल्व जो है वो किया जाना चाहिए। अगला हमारा शब्द है back against the wall. Back against the wall जो वर्ड है ये ईडियम्स और फ्रेजेस की तरह यूज होता है word. Back against the wall का मतलब होता है कि हम विपरीत परिस्थितियों में बहुत ज़्यादा कठिनाइयों में फंसे हुए हैं, बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स में हम फंसे हुए हैं और उस उन प्रॉब्लम्स या कठिनाइयों से बाहर निकलने का जो रास्ता है, बाहर जो मतलब सॉल्व करने की जो परिस्थितियां हैं वो बहुत ज़्यादा मतलब विकल्प जो है वो बहुत ज़्यादा कम है, बाहर ना निकल पाना उन कठिनाइयों से, उन परेशानियों से, ऑप्शंस हमारे पास बहुत कम है उस समस्या से बाहर निकलने के, तो उसे बोला जाता है ईडियम में बैक अगेंस्ट द वॉल। इसके एग्जाम्पल आप देख सकते हैं, we knew that with so little time and money left to finish the project. ये किसी तरह की कोई प्रोजेक्ट की बात की जा रही है, किसी तरह के कोई काम की बात की जा रही है कि हम ये बिल्कुल जानते हैं कि इस प्रोजेक्ट को ख़त्म करने के लिए हमारे पास बहुत कम समय बचा है और इतना हमारे पास पैसा भी नहीं बचा है। तो इस तरह से we had our backs to the wall. तो इस तरह से ऑब्वियस सी बात है, जब हम प्रोजेक्ट समय पे ख़त्म नहीं कर पाएंगे तो हम, अ, काफ़ी परेशानी में हैं, काफ़ी कठिनाई में है, मतलब हम उसे ख़त्म नहीं कर पाएंगे बिकॉज ऑफ थोड़ा सा समय बचा है और हमारे पास धन भी, मनी भी कम ही बचा है। अगला हमारा शब्द है कन्फ्रंटेशन। कन्फ्रंटेशन वर्ड यहाँ पे नाउन की तरह यूज हुआ है वर्ड। कन्फ्रंटेशन का मतलब होता है किसी भी चीज़ का कि हम विरोध कर रहे हैं, किसी बात को लेकर दो व्यक्तियों के बीच में आपस में मतभेद है, वो लड़ना चाह रहे हैं, मुकाबला कर रहे हैं, मतलब आपसी असहमति होना, किसी बात को लेकर विरोध करना है, आमना सामना होना, लड़ाई होना, उसे बोला, उसे भी बोला जाएगा कन्फ्रंटेशन। कन्फ्रंटेशन के सिनोनिम्स आप देख सकते हैं कन्फ्लिक्ट, एनकाउंटर, क्लैश और फाइट। एंटोनिम्स एग्रीमेंट, काम, कंसेंसस और पीस। एग्जाम्पल आप देख सकते हैं, there was a confrontation between the two tribes. तो किन्हीं दो ट्राइब्स के बीच में आपसी खींचतान की बात की गई है, आपसी मतभेद की बात कही गई है। तो ये लास्ट वर्ड था आज की the Hindu editorial vocabulary का। इस वीडियो में इतना ही। इसी तरह के इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के लिए बन रही है चैनल पर। Thank you, thanks for watching.